हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है vivek rana stocks के एपिसोड नंबर सेवन में, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं कुछ बेहतरीन penny stocks के ऊपर और कुछ बड़े स्टॉक्स के ऊपर भी। तो डेफिनेटली वीडियोस को अंत तक देखना। एक बार दिखा देता हूँ एपिसोड नंबर सिक्स में कौन कौन से स्टॉक हमने डिस्कशन किया था, ताकि अगर आप उस स्टॉक के ऊपर जाना चाहते हो तो डेफिनेटली एक बार उस वीडियो को देख लेना, आपकी डेफिनेटली हेल्प हो जाएगी। तो दोस्तों आप देख सकते हो एपिसोड नंबर सिक्स में इन स्टॉक्स के ऊपर मैंने बात करी थी, तो डेफिनेटली आप एक बार चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों सभी एपिसोड के लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे, तो डेफिनेटली एक बार चेकआउट कर लो अगर आपको करना चाहते हो। अब दोस्तों जैसे आपको पता है लास्ट एपिसोड पे ऑलमोस्ट 124 कमेंट आए थे, तो दोस्तों दिल से माफ़ी चाहूँगा, सभी के कमेंट को मैं शायद रीड ना कर पाऊँ और साथ में आ, मैं हर वीडियो के ऊपर, हर स्टॉक के ऊपर वीडियो ना बना पाऊँ। लेकिन हाँ, मैं इतना आपसे डेफिनेटली बोल सकता हूँ कि आप प्लीज़ कमेंट रेगुलर कीजिए, फ्यूचर में आपका नंबर भी लगेगा, निराश होने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, राइट। धीरे धीरे करके सबका नंबर आएगा, सबके स्टॉक्स के ऊपर हम बात करेंगे, तो आप कमेंट करते रहिए, डेफिनेटली आपका नंबर भी लगेगा। और एक और चीज़ बोल देना चाहता हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर पक्का कर देना, राइट। फेसबुक में, ट्विटर में, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, जहाँ भी आपको करना, शेयर पक्का कर देना। अगर आपको हमारी प्राइवेट क्लास में ज्वाइन होना है, एक सिर्फ एक माध्यम है, शेयर करने के बाद मैसेज कर दो, हमें इंस्टाग्राम में कर दो, टेलीग्राम में कर दो या ट्विटर में कर दो, जहां आपको अच्छा लगता है वहां कर दो। अब बढ़ते आज के हमारे एपिसोड नंबर सेवन के पहले स्टॉक के नाम की तरफ, जिसका नाम है, देख लीजिए आप दोस्तों, Trident शेयर। आपको याद होगा एक दिन पहले ही, मतलब कल रात को ही मैंने इसके ऊपर बात करी थी, डिस्कशन किया था। सोलह रुपये चालीस पैसे, सोलह रुपये पचास पैसे में स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है, आप स्टॉक को नज़रों में रख सकते हो। मैंने खुद स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रखी है सोलह रुपये पचास पैसे के आसपास ही, एंड आज स्टॉक में एक अपर सर्किट देखने को मिला है, साथ में एक वॉल्यूम के साथ मिला है। आप लुक एट the volume, कितना अच्छा वॉल्यूम के साथ स्टॉक ऊपर जा रहा है। एंड दोस्तों बिलीव मी, अगर स्टॉक अपना ये लास्ट स्विंग जो आपको दिख रहा है सत्रह रुपये पचास पैसे के आसपास है, अगर ये ब्रेक कर देता है, इसके ऊपर सस्टेन कर देता है, ये स्टॉक आपको आराम से बीस रुपये से लेके पच्चीस रुपये के टारगेट इसी महीने के अंदर जुलाई अगस्त के महीने में दिखा सकता है। लेकिन ध्यान रखो, कभी भी ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, एक छोटा सा स्टॉप लॉस आपको लगाना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया था हमारे लास्ट वीडियो में, ये लास्ट स्विंग ही हमारा एक छोटा सा स्टॉप लॉस होना चाहिए, जो निकल के आता है सोलह रुपये या पंद्रह रुपये अस्सी पैसे के आसपास। मात्र मात्र एक रुपये का स्टॉप लॉस था, टारगेट आपको पता है पाँच रुपये के, मतलब ऑलमोस्ट वन इस टू फाइव का रिस्क रिवॉर्ड निकल के आता है इस छोटे से penny stock पर। बढ़ते हैं हमारे अगले penny stock की तरफ, जिसका नाम है नागार्जुना फर्टिलाइज़र। दोस्तों बेहतरीन रिटर्न स्टॉक ने दी है, जैसे मैंने आपको वादा किया था पाँच रुपये के लेवल्स में ये पैसा डबल करेगा। एंड you can see दोस्तों चौदह रुपये हो चुका है, पैसा डबल छोड़ो दो गुना कर चुका है। डेफिनेटली कल इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैं बनाऊंगा, मैंने खुद स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करी थी और आपको रिटर्न भी दिखाऊंगा कि हमें अभी कितने परसेंट का गेन हो रहा है करंट मार्केट प्राइस में, राइट। आपको छोटी सी क्लिप दिखा देता हूँ दोस्तों, आप देख सकते हो ये रहा ऑलमोस्ट तीन महीने पहले आरसीएफ को छोड़ो, इस छोटे से penny stocks को बाय करो, लॉटरी डेफिनेटली लगेगी। आप नाम देख सकते हो ये रहा छः रुपये। फिर दोबारा आपको रिकमेंड किया था नागार्जुना फर्टिलाइजर जब छः रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। एंड दोस्तों बिलीव मी, जो भी चीज़ आपको देता हूँ सोच समझ के देता हूँ, लेकिन आप रिक्वेस्ट करूँगा इन सब रिटर्न को देख के ब्लाइंडली फॉलो मत कर लेना, अपनी खुद की रिसर्च ऐड कर लेना। ये मेरी एडवाइस रहेगी आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि आप मेरे एक गलती की वजह से आपका पैसा बर्बाद हो। ठीक है, समझने का प्रयास करना। इस बात के लिए पक्का लाइक कर देना, शेयर पक्का कर देना। दोस्तों अब नागार्जुना फर्टिलाइजर में क्या करना है, प्रॉफिट बुकिंग कर लो भाई। जैसे हमेशा आपको कहता हूँ, ये जो ये जो नागार्जुना फर्टिलाइजर था, मैंने इसकी कंपैरिजन आरसीएफ से करी थी। ठीक है, आरसीएफ मतलब जो बड़ा स्टॉक था, ये छोटा स्टॉक था। हमेशा कहता हूँ घोड़े की रेस में, घोड़ों की रेस में गधे भी दौड़ते हैं, लेकिन गधे कब घोड़ा बन जाए समझ जाओ आप बात को, मतलब गधा घोड़ा बन जाए, मतलब रिटर्न के मामले में बात कर रहा था मैंने। और देखिए दोस्तों पाँच वाला चीज़ आपका कितने रुपये हो गया, चौदह रुपये। ऑलमोस्ट जो घोड़ा था हमारा आरसीएफ उसको बीट कर चुका है उसके रिटर्न को। अगर कंपैरिजन करोगे दोनों के रिटर्न को तो आपको दिख जाएगा कि आरसीएफ शेयर की रिटर्न बहुत कम आई है, लेकिन नागार्जुना फर्टिलाइजर के शेयर की रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त आई है। इसलिए कहता हूँ गधों में पैट लगाना स्टार्ट करो, लेकिन सोच समझ के बैट लगाओ। पागलों की तरह बैट लगाओगे तो डेफिनेटली नुकसान हो सकता है, राइट। बढ़ते हैं हमारे अगले स्टॉक की तरफ, Texmopipes. दोस्तों इसमें भी बहुत अच्छी तेज़ी अब दोबारा देखने को मिल रही है। तेईस रुपये के आसपास रिकमेंड किया था मैंने, अभी तक स्टॉक को होल्ड किया हुआ है। एंड हमारे जो टारगेट थे ऑलमोस्ट सभी के सभी टारगेट्स में अचीव हो चुके हैं मात्र दो या तीन महीने के अंदर। लेकिन स्टॉक में दोबारा से एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। एक अच्छा खासा शॉर्ट टर्म में, छोटे टाइम मेरे में, डेली में ही मात्र एक या डेढ़ महीने के टाइम फ्रेम में एक you pattern formation हो रहा है, राइट। अगर आप चाहो तो स्टॉक अगर आपने बाई किया है, दोबारा किसी ने एंट्री करी है, तो ये वाला स्टॉप लॉस लगा लो और यही हमारा अब नया स्टॉप लॉस ट्रेल होगा। मतलब मान लो अगर आपने तेईस रुपये में बाई किया, तीस रुपये में बाई किया, तो हमारा जो न्यू स्टॉप लॉस ट्रेलिंग होगा, यहाँ जब अगर आपने बाई किया था तो हमारा अठारह रुपये का स्टॉप लॉस था। लेकिन अगर आपने अभी तक होल्ड किया जैसे मैंने किया, तो मैं अब क्या करूँगा, अपना स्टॉप लॉस शिफ्ट कर दूंगा इस लो में, मतलब जो निकल के आता है फोर्टी एट रुपीज़ के आसपास। तो फोर्टी एट रुपीज़ मेरा नया स्टॉप लॉस ट्रेल होगा, मतलब फोर्टी एट रुपीज़ आएगा तो मैं स्टॉक से एग्जिट कर दूंगा। जब तक इसके ऊपर है मैं मज़े से स्टॉक में बैठूंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये यहाँ से भी डबल और ट्रिपल हो सकता है, क्योंकि कंपनी के प्रॉफिट अच्छे आए थे लास्ट क्वार्टर में और इस बार के क्वार्टर के मैंने प्रॉफिट नहीं देखे कि कैसे आए। अगर आपने देखे तो नीचे आप कमेंट कर सकते हो कि कैसे आए हैं। बढ़ते हमारे अगले स्टॉक की तरफ, पेयर पॉली पॉलीगर के एक प्लास्टिक इंडस्ट्री का स्टॉक है। मतलब आप बोल सकते हो अमेजॉन और फ्लिपकार्ट में अपनी सेल्स देती है। सेल्स मतलब जैसे आप पानी की जो बोतल्स होती है ये वो बनाती है, राइट। एंड दिल्ली में इसका कारखाना भी है। साथ में दोस्तों ये स्टॉक अभी सत्रह रुपये के आसपास रिकमेंड किया था, उसी प्राइस में ट्रेड कर रहा है। सत्रह से स्टॉक आपका ऑलमोस्ट बीस रुपये तक गया था, बीस रुपये तक, ठीक है। अच्छा खासा गेन दिया था, मैंने थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग करी थी बीस रुपये के आसपास, लेकिन स्टॉक दोबारा सपोर्ट ले रहा है सत्तर रुपये के आसपास। अगर आप चाहो तो देखो भाई थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस है, वही बोलना चाह रहा हूँ, थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस है। अगर आप चाहो तो स्टॉक से अभी के अभी एग्जिट कर सकते हो जिनको डर लग रहा है। मेरा जो स्टॉक में स्टॉप लॉस निकल के आता है, स्टॉप लॉस ये है जो निकल के आता है ग्यारह और बारह रुपये के आसपास। तो देख लो दोस्तों, अगर ग्यारह बारह रुपये का स्टॉप लॉस आप लगा सकते हो सिस्टम में तो लगा सकते हो। मैंने खुद ही अभी तक होल्ड करा हुआ है और मेरी कॉस्ट साढ़े सत्तर रुपये अठारह रुपये के आसपास निकल के आती है, क्योंकि मैंने स्टॉक को दोबारा एवरेज किया था, वही मेरी गलती हो गई थी। और साथ में मैंने रिस्क प्रोफाइल को ध्यान रखते हुए इन्वेस्टमेंट किया है। तो आपसे ही बोलूँगा रिस्क प्रोफाइल को ध्यान रखते हुए इन्वेस्टमेंट किया करो, ठीक है। तो भाई अगर आपको डर लग रहा है तो स्टॉक से एग्जिट कर सकते हो, बाकी ये लास्ट स्विंग का स्टॉप लॉस लगा लो इसमें, और मैं आपको कुछ एडवाइस नहीं कर सकता अभी, राइट। बढ़ते हैं हमारे अगले स्टॉक की तरफ जिसका नाम है Urja Global. दोस्तों ये स्टॉक हमने छः रुपये पचास पैसे के आसपास रिकमेंड किया था और अभी दोबारा से स्टॉक में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। एक ब्रेकआउट हुआ है, देख सकते हो ये रहा, ठीक है। यहाँ पर आप बिल्कुल देख सकते हो वॉल्यूम का ब्रेकआउट तो हुआ हुआ है, साथ में यहाँ पर ये देखिए ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होने वाला हो गया है। तो कल अगर स्टॉक का हाई टूटता है तो डेफिनेटली स्टॉक में बहुत बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। दोबारा से स्टॉक अपना जो लास्ट स्विंग है वो टेस्ट कर सकता है, जो निकल के आता है आठ रुपये पचास पैसे के आसपास। ये जो लास्ट स्विंग दिख रहा है आठ रुपये पचास पैसे के आसपास टेस्ट ये स्टॉक कर सकता है दोबारा से। दोस्तों लोग लगातार मुझसे कुछ शुगर सेक्टर के स्टॉक के बारे में जानना चाहते हैं। राणा शुगर है, ठीक है, बहुत सारे शुगर स्टॉक्स हैं। तो दोस्तों मैं आपको बोल देना चाहता हूँ उन शुगर स्टॉक्स को पकड़ने का क्या फ़ायदा जो ऑलरेडी मल्टीबैगर बन चुके हैं। आप उन स्टॉक्स को पकड़ो जो अभी सस्ते में आपको मिल रहे हैं और उनमें रैली अभी तक नहीं आई है। जैसे ये कोठारिया शुगर करके स्टॉक है, मुझे काफ़ी पसंद आया फंडामेंटली, और साथ में चार्ट पैटर्न मुझे काफ़ी गजब का लग रहा है। अगर आप चाहो तो इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन खुद की एक बार रिसर्च ऐड कर लेना, राइट। स्टॉक में एक अच्छा खासा पैटर्न बन रहा है, ये जैसे ब्रेकआउट करेगा स्टॉक में काफ़ी बड़े लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन लेकिन आपके स्टॉप लॉस लगाना है ये लास्ट स्विंग जो सैंतीस रुपये के आसपास निकल के आता है, तो सैंतीस रुपये का स्टॉप लॉस लगा के आप स्टॉक में वेट कर सकते हो पचास रुपये और साठ रुपये के टारगेट के लिए। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना, आप प्लीज़ खुद की एक बार रिसर्च ऐड कर लेना। अगर आप चाहते हो उसके बाद सेपरेट वीडियो बनाओ, नीचे कमेंट कर दो, डेफिनेटली तीन चार दिन के अंदर बन जाएगा। दोस्तों बात करते हैं हमारे एक और IT stock के बारे में, Infibeam के बारे में। लगातार लोगों ने कमेंट किया इसके बारे में, जानना चाहते क्या करें। दोस्तों देखिए एक अच्छा खासा इनसाइड बार कैंडल बन रहा है अभी तो। तो अभी देखिए दोस्तों एक अच्छा खासा इसमें एक ऊपर की तरफ जा रहा है, चैनल में ट्रेड कर रहा है, ठीक है। एक लगातार हाई राइज का पैटर्न बना रहा है, कैसे स्टॉक का लास्ट स्विंग तोड़ रहा है बार बार, ठीक है। अब क्या करना है, अगर आपने स्टॉक को अभी तक होल्ड किया तो मैं बोलूँगा होल्ड करो, राइट। आपको मैंने I think ये स्टॉप लॉस बताया था लास्ट टाइम भी। अब स्टॉप लॉस आप चाहो तो ये लगा सकते हो, जो लास्ट करने का स्विंग निकल के आता है ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास का स्टॉप लॉस लगा के आप स्टॉक में इंतजार कर सकते हो साठ रुपये और पैंसठ रुपये के टारगेट के लिए। और स्टॉक का जो फाइनल टारगेट निकल के आता है सेवेंटी थ्री, जिसको आने में टाइम लग सकता है, राइट। बात करते हैं दोस्तों एक और स्टॉक के बारे में, Future Consumer स्टॉक के बारे में। लगातार आपने रिकॉर्ड पूछने में लगे हो सर इसके ऊपर वीडियो बनाओ। सात आठ रुपये के आसपास रिकमेंड किया था स्टॉक, सात आठ आठ रुपये से ऑलमोस्ट बारह रुपये तक ट्रैवल करके गया है।
बारह साढ़े ग्यारह रुपये का स्टॉक का रजिस्टेंस एरिया नीचे गिर चुका है। प्रॉफिट बुकिंग आप कह सकते हो कि थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में देखने को मिली है। तो आप क्या कर सकते हो, अगर स्टॉक ने अभी तक आपने होल्ड किया है तो आठ रुपये चालीस पैसे के ऊपर, जब तक स्टॉक आठ रुपये चालीस पैसे के ऊपर ट्रेड कर रहा है आप स्टॉक को होल्ड करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब तक ये इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक ऊपर ही रहने वाला है। अभी ये एक रेंज में ट्रेड कर रहा है आठ रुपये चालीस पैसे और आपका बारह रुपये, जब तक यहाँ ट्रेड कर रहा है कोई दिक्कत नहीं। अगर आठ रुपये चालीस पैसे के नीचे क्लोज कर देता है एक कैंडल और उस कैंडल का लो ब्रेक हो जाता है तो स्टॉक से आप एग्जिट कर सकते हो, लॉन्ग टर्म के लिए भी शॉर्ट टर्म के लिए। लेकिन मेरा मानना दोस्तों ये स्टॉक डेफिनेटली यहाँ पर दोबारा से एक बाउंस बैक कर सकता है, आपको दिखा सकता है बारह रुपये के लेवल्स। अगर बारह रुपये के ऊपर क्लोज कर देगा तो आपको बीस रुपये तक के भी टारगेट स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि एक अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ ऊपर गया। अब नीचे जो गिर रहा है स्टॉक, यहाँ प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है, क्योंकि वॉल्यूम देखो कितना नैरो है। इसी वजह से कहना हूँ अगर आपने स्टॉक को होल्ड किया तो होल्ड करो, लेकिन आठ रुपये चालीस पैसे के ऊपर जब तक है तब तक होल्ड करो, उसके नीचे जाता है तो आप स्टॉक से आ, सेल करने की सोच सकते हो अपने ऑन डिसीजन से, ठीक है, मेरे कहने पर नहीं, खुद के डिसीजन लेने के बाद करना जो करना है। अगला स्टॉक है दोस्तों Vikas life care, Vikas Multicorp. जैसे आपको बताया था स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में घिसने में लगा है, ठीक है, आप देख सकते हो ये रहा घिस रहा है यहाँ पर ही। एंड यहाँ पर आपको मौका मिला था एक अपॉर्चुनिटी बाय करने का, राइट। और चाहो तो आप स्टॉक को कल भी बाय करके चल सकते हो, लेकिन ये लास्ट स्विंग आपको दिख रहा है ये छोटा सा, इसको अपना स्टॉप लॉस लगा के आप स्टॉक से एग्जिट कर लेना अगर ये स्टॉप लॉस हिट होता है, ये लास्ट स्विंग, ठीक है, मात्र बीस या तीस पैसे का स्टॉप लॉस है। एंड डेफिनेटली आपको मेरे हिसाब से ये यहाँ तक के टारगेट दिखा सकता है साढ़े तीन, साढ़े तीन रुपये के आसपास। और दोस्तों अगर इस बार साढ़े तीन, साढ़े तीन रुपये जाता है तो इस बार ये साढ़े तीन रुपये जाएगा नहीं, बल्कि इसको क्लोज करेगा और बड़े टारगेट दिखाएगा साढ़े चार रुपये तक के, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा कि इन स्टॉक्स में आपको क्या करना है, जिनकी मेरी, जिनमें, जिनका मैंने चर्चा करी है अभी के अभी। तो भाई आज का जो एपिसोड नंबर सात है आई थिंक ख़त्म हो चुका है। अगर आपको पसंद आया वीडियो तो लाइक पक्का कर देना, शेयर पक्का कर देना, कमेंट पक्का कर देना, क्योंकि लगातार कमेंट करोगे तो डेफिनेटली आपके स्टॉक्स का नंबर भी आएगा, राइट। एक कहावत है ना, अगर बाबर शॉप में जो नाई की दुकान होती है, अगर वहाँ बैठे रहोगे तो सूनर और लेटर आपका नंबर आ जाता है। अगर हर पंद्रह बीस आधे घंटे एक घंटे का चक्कर काटते रहोगे, घर जाओगे फिर चक्कर काटोगे तो कभी नंबर नहीं आने वाला। इसलिए कॉमेंट करते जाओ, डेफिनेटली सूनर और लेटर आपका नंबर भी आ जाएगा। तो भाई मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Good night, take care, safe trading, happy trading and peace out.